नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं आरती आप सबका ARTI EDUCATION WORLD में स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की इस वीडियो में मैं आपको class 7 की सामाजिक विज्ञान विषय की worksheet नंबर 7 कराऊंगी, जिसकी डेट है 16 October 2020। बहुत ही आसान सी वर्कशीट है बच्चों, देखो कितनी आसान है। लेकिन उससे पहले आप ये जान लीजिए, यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है और यहाँ पे अपने क्लास टीचर का नाम, अगर आपके स्कूल में बोलना है सब्जेक्ट टीचर का नाम लिखो तो अपने sst वाले टीचर का नाम लिख देना, ठीक है। आप इस वर्कशीट में हम जानेंगे पर्यावरण के क्या-क्या कारक होते हैं। बच्चों, ये तो आपको पता ही है, किसी भी जीवित प्राणी के जो चारों तरफ व-, उसके लोग होते हैं या फिर स्थान होते हैं, वस्तुएं होती हैं या प्रकृति होती है, उन सबसे मिलाकर हमारा पर्यावरण कह, मिल, बनता है या फिर उसको हम कहते हैं पर्यावरण, चाहे वो कुछ भी चीज़ हो, है ना। सबको मिलाकर हमारे आसपास की जो चीज़ें होती हैं उसको बोलते हैं पर्यावरण। इसमें प्राकृतिक, मानव निर्मित और मानव तीनों शामिल होते हैं, चाहे वो हमें नेचर से मिली हुई चीज़ें हों प्राक-, प्रकृति से, चाहे हम मानव की बनाई हुई चीज़ें हों, चाहे मानव हो, तीनों। मतलब प्राकृतिक कौन सी होते हैं? नदियाँ, पहाड़, जल, है ना। और मानव निर्मित जो इंसान ने बनाई है, है ना, जैसे कि घर हो गए, हॉस्पिटल हो गए, है ना, अ, हमारे स्कूल हो गए, मोबाइल हो गए, वॉशिंग मशीन, मतलब ये सब चीज़ें किसमें आते हैं? मानव निर्मित। और मानव खुद ये भी पर्यावरण का हिस्सा है, ठीक है। चलिए, भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे और जीव जंतु ये होते होते हैं प्राकृतिक, जो हमें प्रकृति से मिलते हैं। मतलब ये हमने बनाए तो नहीं है, ये हमें खुद से मिलते हैं, तो ये होते हैं प्राकृतिक। इनमें से कुछ जीवीय होते हैं और कुछ अजीवीय होते हैं, समझे। जो प्राकृतिक होते हैं इनमें से भी हम कुछ जीवीय होते हैं और कुछ अजीवीय होते हैं। आप जान लेते हैं बच्चों पर्यावरण के कारक कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। सबसे पहले पर्यावरण के कारक देखते हैं। पर्यावरण के कारक दो होते हैं। दो कौन से? एक तो हो गया आपका जैविक कारक और दूसरा है आपका अजैविक कारक। जैविक कारक कौन सा होता है पहले ये समझिए। जैविक वो होता है जो भी सांस लेते हैं, समझिए आप, जो सजीव होते हैं। सजीव कौन से होते हैं? जो भी सांस लेते हैं, जैसे कि किसी भी पर्यावरण के जीवित घटक होते हैं ये, है ना। ये किसी भी पर्यावरण के जीवित घटक होते हैं, जैसे कि मनुष्य हो गया, जानवर हो गया और पेड़ हो गए। पेड़ भी बच्चों सांस लेते हैं हमारे, है ना, तो इसमें को भी हम जैविक कारकों में लिखेंगे। और अजैविक कारक कौन से होते हैं? ये किसी भी पर्यावरण के निर्जीव घटक होते हैं। इनमें मतलब ये सजीव नहीं होते, ये सांस नहीं लेते, जैसे कि मिट्टी, वायु, जल, ठीक है, इस तरीके से। अब देखो आपको कुछ उदाहरण लिखने हैं जैविक कारकों के और कुछ अजैविक कारक। जैविक कारक कैसे हो गए? जैसे पौधे, जानवर, मनुष्य, है ना, और पेड़, ये सारी चीज़ें क्या हो गई, ये हो गए आपके जैविक कारक। और अजैविक कारक क्या हो गए, जैसे कि मिट्टी हो गई, आपकी वायु हो गई, जल हो गई, ये सब चीज़ें क्या हो गए, ये हो गए आपके अजैविक कारक। ठीक है, ये आपके यहाँ पे लिखे हुए हैं अजैविक और यहाँ पे लिखे हुए हैं जैविक कारक। ठीक है बच्चों, आप थोड़ी सी दिमागी कसरत करनी है जो बहुत ही आसान है। देखो, जैव मंडल में दोनों शामिल हैं, ये और ये। कौन कौन से कारक बताओ? यहाँ पे तो पहले वाले जो खाली स्थान है यहाँ पे क्या लिख दोगे, यहाँ पे तो लिख दोगे आप जैविक, ठीक है, और जो दूसरा वाला है यहाँ पर, जो दूसरा खाली स्थान है यहाँ पे लिख देंगे आप अजैविक। ठीक है बच्चों, ये दोनों आप आंसर लिख देंगे। अजैविक एक परितंत्र के जीवित भागों को परिभाषित करता है। आप बताओ, अजैविक एक परितंत्र के जीवित भागों को परिभाषित करता है? गलत। ठीक है, तो इसका आंसर गलत हो जाएगा। अब तीसरे प्रश्न का उत्तर पूछा है इन्होंने कि जैविक का क्या अर्थ होता है। तो बच्चों बताओ जैविक का क्या अर्थ होता है? ये है, ये किसी भी पर्यावरण के जीवित घटक होते हैं, जैसे कि मनुष्य, जानवर और पेड़। तो आपके तीसरे प्रश्न का उत्तर ये हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए अब एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात जो आपको सबको ध्यान रखनी है, हमें हमेशा दो गज या छः फीट की शारीरिक दूरी का पालन करना है, मतलब कि सोशल डिस्टेंसिंग अपनानी है, हमेशा दो गज या छः फीट दूरी पे रहना है सबको। ठीक है, तभी हम कोरोना से बच सकते हैं। तो बच्चों ये थी आज की आपकी आसान सी social science की वर्कशीट। फिर आऊँगी आपकी अगली वर्कशीट लेकर। तब तक आपको तीन काम करने हैं, लाइक करना है, कमेंट करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है और शेयर भी करना है साथ में। Thank you.